बैरूने मुल्क मुकीम पाकिसानियों का सबसे बड़ा मसला मुल्क में अपना घर खरीदना है ताके वो मुल्क से बाहर रहते हुए पाकिसान में अपने घर के मालिक बन सके। बैनोवेशन करवा सकते हैं और ये सहूलत इस्लामिक और कन्वेंशल बैंक्स दोनों फराहम कर रहे हैं। ये कर्जा मार्केट में मौझूद दिगर कर्जों के मुकाबले में डेट से धाई फीसद सस्ता है। मिसाल के तौर पर अगर आप 10 लाग रुपे का कर्ज साथ साल के लेते हैं, तो मार्केट ट्रेट के लिहाद से आपको 13.5% इंटरस्ट देना पड़ेगा। इसके बरत्श अगर आप यही कर्जा रुषण अपना घर इसकीम के तहत लेते हैं तो आपको 11.5% इंटरस्ट देना पड़ेगा। यानि आप यूं समझ लीजिए कि मार्केट के बजाए अगर आप रोशन अपना घर lien based option के तहत करजा लेते हैं तो कर्ज के उपर आपको 1,10,000 रुपे कम अदा करने पड़ेंगे इसी तरह अगर आप non lien based option अवेल करते हैं तो भी आपको 40,000 रुपे का कम interest अदा करना पड़ेगा इसी scheme के तहत करजा लेने के लिए दो options दिये गए हैं lien based option के तहत करजा लेने के लिए रोशन डिडिटल अकाउंट का balance या नया पाकिस्तान certificates बैंक में गिरवी रखवाने पड़ेंगे लेकिन अगर नया पाकिस्तान certificates या रोशन डिडिटल अकाउंट foreign currency में है और घर की मालियत 10,000 रुपे है तो आपको घर की मालियत का 105 फीसद यानि के 10,50,000 रुपे के certificates बैंक में गिरवी रखवाने पड़ेंगे और कर्स की मुदद मुकमल होने तक आप वो certificate sell नहीं कर पाएंगे इसी तरह अगर आपने रोशन डिडिटल अकाउंट का balance अंदर्ट लियन मार्क करवाया है तो कर्स की मुदद मुकमल होने तक आप वो रकम बैंक से नहीं निकाल पाएंगे मिसाल के तौर पर अगर घर की मालियत 10 लाक रुपे है तो लियन बेस आप्शन के तहत कर्जा लेने पर बैंक आपको 99 फीसद या 9,90,000 रुपे finance करेगा जबके 10,000 रुपे आपको डाउन पेमिंट की सूरत में खुद अदा करने पड़ेंगे अगर आपने कर्जा नॉन लियन बेस आप्शन के तहत अवेल किया है तो बैंक आपको 85 फीसद या 8,50,000 रुपे finance करेगा जबके 1,50,000 रुपे आपको खुद अदा करने होंगे अगर आप अपना घर रेनुवेट करवाने के लिए बैंक से financing चाते हैं तो लियन और नॉन लियन दोनों आप्शन में बैंक आपको घर की मालियत का 40 फीसद कर्जा देगा करजा लेने के लिए दूसरा option है non lien based option जिसके तहट बैंक में कुछ गिर्वी रखवाना तो नहीं पड़ता लेकिन इसका interest rate lien based option के मुकाबले में थोड़ा जैदा होता है इसके इलावा आपको बैंक को proof of income भी provide करना होता है क्योंके इस option के तहट कुछ गिर्वी रखवाना नहीं पड़ता इसलिए core applicant यानि के शरीके दर्खवास गुजार जो पाकिस्तान में रहता हो जिन में आपके करीबी रिशेदार जैसे के वालिदैन, भेन, भाई या शरीके हयात का होना जरूरी है जबके lien based option के तहट कर्जा लेने के लिए core applicant का होना optional है अगर आप salviet person हैं तो loan लेने के लिए कम से कम उमर 20 साल और loan maturity पे जएदा से जएदा 60 साल तक हो सकती है जबके कारुबारी अफराद की कम से कम उमर 20 साल और loan maturity पे जएदा से जएदा 65 साल तक हो सकती है non lien based option के तहट आप घर renovate करवाने के लिए कम से कम 5 लाग और जएदा से जएदा एक करोर रुपे तक का कर्ज ले सकते हैं जबके घर खरीदने और इसकी तामीर के लिए कर्ज की कोई हद मुकरर नहीं की गई है इसी तरह lien based option के तहट भी करजा लेने की कोई maximum limit मुकरर नहीं की गई है अगर आप अपना loan मुकररा वक्स से पहले अदा करते हैं तो कबल असवक्त अदाईगी की fees देनी होगी जबके बकिया मुदत पर कोई interest नहीं देना होगा यह information हमें हमारे publishing partner MCB नहीं दी है लेकिन different bank की मुखलिफ requirements हो सकती है इस scheme का process online है जिसके लिए आपको bank की website पर जाना होगा वहाँ new application पर click करके अपना CNIC number, Russian digital account number और email address enter करें जिसके बाद OTP code आपको आपके email address पर receive हो जाएगा इस वीडियो या scheme के हवाले से अगर आपका कोई सवाल हो या feedback हो तो जरूर दीजिएगा नेक्स वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, लाहाफिस